तो आज हम पढ़ने वाले हैं different types of velocity तो जैसे की students पिछली वीडियो में हमने पढ़े थे velocity क्या होता है displacement upon time जो होता है उसको हम बोलते हैं velocity राइट यहने कि एक particular time में जितना displacement हुआ है उस object की वो velocity कहलाती है यह एक simple definition हो गई अब आज यहाँ पे हम इसके 4 types परने वाले students तो चलिए देखते हैं one by one सबसे पहले देखेंगे uniform velocity तो जैसे की नाम सी clear है uniform हैने की एक जैसे एक ही जैसे होना चाहिए change नहीं होना चाहिए तो वह यहाँ पे लिखा है कि अगर कोई एक object है जो की move कर रहा है याने की एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे जा रहा है और जब यह object एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे जा रहा है तो जो उसकी speed है वो constant है एक जैसे है और जो यह object है जब यह move कर रहा है तो एक fixed direction certain मतलब fix पहल constant velocity से याने कि students uniform velocity और constant velocity ये दोनों ही जो है वो एक ही है difference कुछ भी नहीं है तो अगर इसको हम थोज़ाइब करते हैं example से कि एक body है और वो जो body है वो basically uniform velocity से motion कर रही है और उसकी जो direction है वो भी fix है और जो speed है वो भी fix है याने कि आपको यह चीज़ समझ में आनी चाहिए कि उस object या body की speed और जो direction है वो change नहीं हो सकते हैं वो एक ही जैसे होंगे constant होंगे time के साथ याने कि अगर आप अलग-अलग experiment कर रहे हैं मान लेते हैं पहले वन hour में आप देख रहे हैं कि वो object जो है वो एक fix speed मान लेते हैं 10 km per second से move कर रहा है और उसकी direction भी fix है तो next one hour में भी वो 10 km per hour से ही चलना चाहिए और उसकी direction भी क्या होनी चाहिए तब ही उस object या body को हम बोलेंगे वो uniform velocity से चल रहा है तो इसकी अगर definition की बात करते हैं कि कोई एक body या object है जब वो displaced हो रहा है displacement याने की एक जगह से दूसरे जगह पर खसकना तो ऐसा क्यों कर रहा है students because we are dealing with the velocity हाना हम definition देख रहे है velocity की तो velocity का formula ही होता है displacement upon time जो कि हमने पिछले वीडियो में आरड़ी पढ़के आए है तो यहाँ पर बोलने का मतलब वही students क्योंकि हम यहाँ पर uniform velocity को deal कर रहे हैं तो आपको displacement के terms में बात करने होगी तो वही बोला गया है जब कोई body या object जब वो displacement करता है equal याने की अलग-अलग experiment कर रहे हैं और हम equal interval of time ले रहे हैं जैसे कि यह भी हमने बात किये थे तो अगर equal interval of time याने की 1-1 hour का duration या 1-1 minute का जितना भी आप ले रहे हैं उस equal interval of time में अगर object या body जो है वो एक ही जैसा है य body को हम बोलेंगे जो उसकी velocity है वो uniform velocity है ओके students इतना clear है चली बात करते है second type की जो किये non uniform velocity या इसी को दूसरा नाम दिया गया है variable velocity तो students नाम से क्या लग रहा है कि non uniform याने की एक जैसे नहीं होगी तो सीधी सी बात है एक fixed equal interval of time में एक fixed equal interval of time में अगर object या body अपनी speed या फिर direction change करती है तो उस case में उस velocity को हम बोलेंगे non uniform या फिर variable velocity तो चलिए देखते हैं यहां बोला गया कि object है जो की move कर रहा है variable speed से variable मतलब जो speed change हो रही है कभी slow चल रहा है कभी fast चल रहा है कभी medium speed से चल रहा है तो याने की speed उसकी change हो रही है और वो भी एक ही direction में चल रहा ह रहा है मान लेते हैं ओके यह पहली situation हो गई second situation है कि वो जो object आप बोडी है वो move कर रहा है इस तरीके से कि उसकी speed जो है वो constant है यहां पर speed जो है वो constant है बट direction जो है वो change हो रही है तो दो case हो गया पहले बार में क्या हो गया speed जो है वो change हो रही थी और direction चेंज नहीं हो रही दूसरा case हो गया जहाँ पर speed जो है वो fix है constant है और जो direction है वो change हो रही है time के respect में तो उस case में यह जो दोनों conditions हैं उसमें उस object की velocity को हम बोलेंगे non uniform या फिर variable velocity ओके students इतना clear है अब बात करतें इसके example की कौन से ऐसे object है body जो की non uniform velocity से मूह करतें तो देखिए जैसे कि हम यहाँ body है जो की motion कर रही है और यह motion कैसे कर रही है कि वो fall हो रही है और कि गिर रही है freely under the influence of gravity आने की जो gravity है किसी भी object को अपने तरफ खिशती है earth जो है earth के पास gravity होती है इसलिए हम कोई भी चीज़ जब उपर फेकते हैं तो वो कहा आती वापस नीचे गिरती है ऐसा क्यों होता ह जो कि earth के पास gravity होती है और हर चीज़ को अपने तरफ खिशती है तो इस case में आपने देखे कि equal interval of time में जो object था या जो ball था या जो body थी वो अलग-अलग speed या अलवर direction में चलती है तो इसलिए हम उस ball या उस object का जो velocity है उसको non uniform बोलते है वहीं पे एकोर यहाँ पे example दिया ह ए चल रही है तो उस case में देखिए जब आप यहाँ पे car है तो उसकी direction इधर है लेकिन जब आप देखते हैं जब car यहाँ पहुच गे तो इसकी direction इधर है तो देख रहें आपकी अगर मानते उसकी spirit same है बट यहाँ पे हम देख रहे हैं कि इसकी direction जो वह change हो चुकी है तो उ यहां पर क्या होता है students जब एक object execute करता है उसके motion को variable velocity के साथ याने कि जब कोई एक object है जो की non uniform velocity याने की variable velocity से चल रहा है याने कि उसकी speed और direction जो है वो लगातार change हो रही है तो उस case में अगर हमको उस object के motion को describe करना है significantly याने की बहुत अच्छे तरीके से अगर उसको describe करना है कि उस object का motion की तरीके से है तो उसके लिए हम average velocity की help लेते हैं याने कि students average velocity की जब कोई object ने body है जो की अलग-अलग speed पे या अलग-अलग direction में move कर रही है याने की non uniform velocity से move कर रही है तो अब उस object की velocity को हम क्या बोलेंगे तो उसके लिए हम को average velocity की जोड़ पढ़ती है अब देखिए इसके दर formula की बात करें तो normal सा formula होगा that is total displacement upon total interval of time तो इस formula के base पे इसकी definition बनेगी students अब जैसे कि मैंने आपको बोला total displacement upon total time interval तो upon को क्या बोलते है हम ratio बोलते है तो basically यहाँ पे जो average velocity है वो क्या है ratio है total displacement of the object यहने कि object का जो total displacement है उसका ratio किसके साथ total time taken इसको क्या बोलेंगे हम average velocity ओकी students इतना clear है अब है students अगर हम average velocity को थोड़ा सा और in detail में और अच्छे से समझना चाहते हैं तो देखिए मान लेते हैं कि यहाँ पे कोई एक object है यहाँ body है जो की x1 पर रखी हुई है और मान ल आती है ओके तो अब यहाँ पर वही लिखा हुआ है कि x1 और x2 जो है वो दो position एक object की पहले यहाँ पे था तो इसकी position x1 थी बाद में यहाँ पहुच गया तो इसकी position x2 हो गई अब मान लेते हैं कि जब time t1 था तब object यहाँ यहाँ थी जब time t2 हो गया तब object यहाँ पहुच यहाँ पहुच यहाँ पहुच यहाँ से यहाँ पर जानने के लिए object यहाँ body को कुछ time लगता है तो time t1 ले लिए यहाँ पर time t2 ले लिए तो इस case में अगर हमको average velocity दिखाना है इस object यहाँ body की तो हम लिखेंगे velocity average average का av आ जाएगा equal to अब देखिए total displacement displacement किसे नहीं का रहेंगे x2 minus x1 current position minus initial position यहाँ आपको अल्रेड़ी displacement की वीडियो में पढ़ा आच उके राइट तो x2 minus x1 upon t2 minus t1 time interval अब देखिए यहाँ पे x2 minus x1 यहाँ की position change हो रही है तो change होने के हम लिखते हैं dial okay dial symbol बोलते हैं इसको यहाँ कुछ लोग delta भी बोलते हैं तो dial x upon dial t तो यह हो गया formula average velocity का okay students आई हो आपको ए clear हो गया होगा चली समझते है fourth velocity that is instantaneous velocity तो जैसे की students पिछले वीडियो में हमने पढ़े थे कि जो instantaneous speed होती है तो वही exactly same concept है यहाँ पे instantaneous velocity पे भी difference क्या ह students कि speed में distance upon time होता है और velocity में displacement upon time होता है सिपर इतना ही change है okay don't worry अगर आपने हो वीडियो नहीं देखे तो यहाँ पे तब भी यह concern आपको समझ में आ जाएगा अब देखी हम क्या समझना चाह रहे है instantaneous तो यहाँ पे एक word है instant instant का मतलब क्या होता है students कि किसी particular खास time पे पूछ टाइम ली है तो one hour का जो motion की है तो अगर पूरे one hour का velocity चाहिए तो हमको average velocity निकाले पड़ेगी लेकिन अगर मैं पूछ रहा हूँ उस एक घंटे में कि कि किसी particular इतने बजे या इतने minute पे okay माल लेते हैं कि सुबर 10 बजे object या body जो है चलना start की और 11 बजे कहीं और पहुच अब मैं पूछ रहा हूँ 10 बच करके 10 minute which is called the smile time तो 10 10 पर उस object या body की velocity क्या थी तो मैं किसी particular time पे बात कर रहा हूँ किसी particular instant के लिए बात कर रहा हूँ तो उस particular instant या उस timing पे जो उस object की velocity होगी उसको हम बोलेंगे instantaneous velocity वही चीज़े आपर बोला गया कि अगर कोई object या body है जो की variable velocity से move कर रही है तो उस case में उस body की किसी particular any instant किसी particular timing पे जो velocity होती है उसको हम बोलते है instantaneous velocity अब देखिए students अब अगर मैं इसको formula के रूप में लिखना चाहूं तो हम क्या करते हैं यहाँ पे जो formula था average velocity का उसी को पकड़ेंगे यहाँ पे जो average velocity क्या थी वो थी delta x या dial x upon dial t अब देखिए हम यहाँ पे किसी particular time पे निकार रहे हैं तो average नहीं लिखेंगे हम वो particular time की बात कर रहे हैं अब देखिए क्योंकि हम time को limit कर रहे हैं हम क्या कर रहे हैं एक particular time पर बात कर रहे हैं कि time को limit कर दिये उसने एक घंटा motion की लेकिन में को उसके पूरे एक घंटे के one hour के motion की बात नहीं चाहिए में को क्या जानना है कि उसे particular 1010 पर उस objective body का जो velocity है वो क्या था तो हम क्या कर दें देंगे डाइल टी जो time change हो रहा है उसको zero कर दिये याने कि जो time change हो रहा था अब वो zero के दरब बढ़ रहा है याने कि इसका सेंच समझना जो time change है वो नहीं हो रहा है time change नहीं हो रहा है मलब हम एक particular time की बात कर रहे हैं इसको लिखने का तरीका technically ऐसे होता है अब हम limit कब आते हैं तो limit लगाने के लिए मैंने आपको types of speed के वीडियो में भी instantaneous speed में आपको बताया था कि यह जो dial x upon dial TA convert हो जाता है dx upon dt तो यह जो d upon dt है जो d upon dt है यह basically हो जाता है first order derivative इसको क्या बोलते हैं d by dt को हम क्या बोलते हैं first order derivative यह मैंने आपको पहले भी बदा चुका है right students तो यह simply x हो जाएगा तो यह आपको इसी पतारोंचे जब limit लगाते हैं और limit लगाने के साथ जब dial होता है तो यह convert हो जाता है d और d में dial right क्यों क्योंकि जो d symbol है यह दिखाता है कि आप एक किसी particular instant की बात कर रहे हो किसी particular timing की बात कर रहे हो okay students इतना clear है तो इसी को I mean इसी formula को य derivative, d by dt क्या है, first order derivative of the, क्या बच गया है यहाँ पर x, तो x क्या है displacement of the object with respect to what time, जो अपन में होते हैं उसको क्या बढ़ते हैं हम लो, with respect to, यह भी हमने आपको अरड़ी पढ़ा चुके हैं, okay, and anyways आप math के student होंगे तो आपको यह वैसे पता होगा, और physics में भी आपने differentiation पढ़े होंगे, तो यह आपको idea लग गया होगा, okay students, तो यह थे types of velocity, I hope आपको यह clear हो गया होगा, अगर आपको माई वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या knowledge मिला, तो please हमाँ चैनल को सब्स्राइक कीजिए, and वीडियो को like ज़रूर करें, आज के लिए इतना ही, thank you